रोजाना नए वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें और नोटिफेकेशन के लिए बैल आइकन दबाना ना भूलें आशू भी बाट के पीते हैं यहाँ प्यार बरसता है चारो और धिर भी दिल मांगे मो ये दिल मांगे मो ये दिल मांगे मो दी दी मैं कुछ हेल्प करूँ दी आपने मेरा ब्लेम आपके सर क्यों ले लिया दी गल्ती तो मेरी ती जा फरक पड़ता है वैसे भी पापा मुझे ना समझ और गहर जिम्मेदार समझते हैं पर उन्हें तुछ से उमीद है अगर तूने भी उन्हे निराश कर दिया तो उनक को कपिल भाही का बद्रें खराब कर दिया ना? खराब नहीं किया बस सबका मूट घराब हो गया दॉनérique चांकि धॉरान खुशी के मौके पर दुश्मन भी सीजफाय कर देता है तो हम तो फैमली हैं हां सब एमिली फैमिली खेलो और बस मुझे बाहर कर दो ओव भाभी भाभी आपको पता है ना मा एक मिनिट नहीं लगाएगी आपको मेरे से उपर चुनने में हाँ जानती हूँ क्योंकि मेरा एक नहीं दो रिष्टियों उनके साथ एक बहू का और एक बीटी का अगर वो अक्सिजिन पे जिन्दा उसे अक्सिजिन दे दे रहो बस दियोच नहीं दे रहे हैं मैं दस मनें पॉच्छता हूँ वाँ अच्छा हूँ आपने रिष्ट को पहले ही वहां बेच दिगा अब चलोगे या मूरत देखोगे नहीं सर फूथ मनें देख लिया अब जीट मूरत चल रहा है मेजर आरिन इसका शिकार करते करते न मुझे बुखारी आ जाना है कितनी महनत कराता है फिर भी हाथ नहीं आता इस बाट तो ममी ने सच में चपेड मार गीनी है मेरे नहीं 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 जादिवान मत चलाओ पहले ही कम है पूछना सीधे सीधे पूछनो सर वो उस डॉक्टर चोती के पापा ने आपको वे बचाए इतना कुछ सुना दिया हमें बोले तो चलते लेकिन आपको कहे तो सर दुख होता सर यहां सीधा दिल पे सामने देख आप पता नहीं कैसे परदाश करते हैं यह सब सर आप वाराग हट के जिस भी घर पे खटकर आएंगे न लोग आरती का थाल लेकर आपका स्वाकत करेंगे लेकिन आप पता नहीं क्यों ऐसे कैसे मुझे पता आप एक्स्प्लेंशन नहीं देते पर राइड और आज भी नहीं दूँगा और नहीं अपनी बात दोराँगा इसलिए कान खुर के सुन लो कशप्स के घर में रहना मेरी मिशन की डिमांड है और जिसके लिए मुझे जोग करना चाहे वो मैं करूँगा पर इसके बीच में कोई नहीं आ सकता यह आएगी सर यह लड़की बाज नहीं आएगी मेजर आरेन आपने सुबे से कुछ नहीं खाया और खाली पेट दवाई नहीं ले सकते मुझे लगा था यह डॉक्टर पेशिंट का खेल खतम हो चुका है में जोग आपके लिए खेल होगा मेरी लिए मेरी ड्यूटी है और क्या है ता बवाल करने के बाद आप मुझे आर्टिट्यूट दिखा रहे है इसके लिए मैं इससर को अलरडी सॉरी बोल चुका सॉरी बोलने की ज़रूद नहीं पड़ती अगर आप अच्छे पेशिंट की तरह अपने रूम में रहते हैं मगर नहीं आप तो आडिया लें ना पहले मेरी बात सुरी ना आप सुन रहें सहर्म आपो फुद ही ठीक नहीं होना तो मैं क्या कर सकती हूं वहीं समझा रहाँ, तुम कुछ नहीं कर सकती और वैसे भी जो मैं करता हो उसकी وجह बताना मैं जरूरी नहीं समझता अडियोग१ा आडइल, ड्राकूला, समझता क्या अपने आपको मैं किसी को अपने अक्शन के लिए एक्स्प्लेनेशन नहीं देता मैं बड़ा मरी जा रही हूं सुनने के लिए हाँ जोती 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 बिटा जी दिवारी अंकल क्या हुआ अर्भ गरी माँ मेरी बहु शीडियो से गर गई है क्या हाँ साओ साओ जोच में तो आगया है लेकिन उसकी हालत अभी भी बहुत नाजुगा है मुझे से इंफोमेशन से मतलब है उसकी हालत जैसे भी हो I don't care साओ क्यार तो करनी पड़ेगी डॉक्टर शंकर ने क्लियर ली बोला है उसकी हालत बहुत नाजुगा है इंफेक्शन बहुत जल्दी फैल सकता है इसलिए उससे दूरी बना कर साओ कोडनें बारूद मेजर आरियंग तुम्हारा असली नाम क्या है किसने बेजा तुम्हें है साओ साओ पोस्ट ऑफिस के बाहर किसने कोली चलाई थी तुम पर तुम्हें आकेले आयो तुम्हारे और भी कोई साती है कोडनें बारू तांसवी डामिट सब इस सवालों के जवाव तुम्हें तुम्हें उकलवा करोंगा उससे पहले मरने भी नहीं दूंगा तुम्हे इसके कुमा से भार आनी खबर इस कमरे से भार नहीं जानी चाहिए और जल से जल से किसी सिक्यर फिसर्टी में ट्रांसवर करवातो सबस्पे टाम लगे है सर पॉमिशनेरी आई नो दाट्सपीड अट्सपीड अट्सपीड़ कि चारो तरह पेरा बढ़ा दो डबल सिक्योरिटी क्योंकि दिश्मन इसे मारने कभी भी आ सकता अलो क्या लाइन स्लाइन कहां ओके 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 अरे मा लाइन आप मैं कर देते हूं मा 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 मैंने मानसी को म्यूजिक सिखाने से मना कर दिया है मा मैं जानती हूं मानसी को म्यूजिक सिखाने के चक्कर में मैं इस घर पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे पा रही हूं लेकिन मा ऐसा अपसे बिल्कुल भी नहीं होगा इवेंट में बस दो दिन पाकी हो और उसके बाद मैं घर से भी नहीं निकलोगी लेकिन मा आज रिहरसल थी तो मैं सोच रही थी अगर आज आप मेरे साथ आती तो अच्छा होता हाँ मा मा बस थोड़ी टाइम के लिए सही मुझे बहुत अच्छा लगता है ना मा डॉक्टर जूती मुझे लगता है कि मेनी और चिट्टू को समालना मुश्किल है मगर ये तो उनसे बड़ी बच्ची हैं नुवा मैना चल रहा है और सोले की बसंती की तरह उशलकूत कर रही है बताओ बच्ची बन गई एकदम से कोई ऐसा करता है क्या ये आपका होने वाला बच्चा तब इसी की गलती है मुझे मट डाटो यस मेजर आडियन ओके मेजर आडियन अब क्या हुआ डूटी पर रिपोर्ट करनी है मेजर आडियन का कॉल था डूटी जल्दी आने के लिए थाइंग्स और अभी मुझे हैट पर्टर्स के लिए निकलना होगा और तुम अपना ध्यान रखना बेट से कहीं उतरना मठी के मैं जल्दी आपस आउँगा अदू गरिमाम तुम्हारे लिए स्ट्रेस लेना बिल्कुल सही नहीं है हाँ जानती हूँ लेकिन मेजर आडियन के मिशन्स हमेशा रिसकी रहते है और उन्होंने अर्जेंटली कॉल के है मतलब जरूर कोई बात होगी हम शौब भीज़ा आर्यन को तुम्हारे कांडिशन के बारे में पता है और तुम्हें ध्यान में रखते हुए ही वह अदेश भईया को किसी नहीं किसी मिशन पर भीजेंगे तुम बिल्कुल स्ट्रेस मदल आराब से बढ़े यहां से 125 किलमीडर दूर यहां पंचेडी रेंज में लैंस्टाड हुआ है जिसकी वैसे तुक्सेल गाउस से निकलने के साई रास्ते ब्लॉक हो चुके है और असपर रेपोर्ट्स अब तक महां 12 सिविलेंस फसे हुए है हम आरे साथ साथ एरफोर्स भी यहां मदद करने के लिए पूच रही है मैं आख खुछ चला जाता लेकिन लेकिन जब तक बारुत को होश नहीं आता मैं बारगाट चोड़ के नहीं जा सकता मेजर विद और परमिशन मैं इस ओपरेशन को लेड करने के लिए ताहियार हूँ नो क्याप्टर मेरा तुम यहां मेरे बेहाव पर प्लटून की टेरिंग करोगे हम केरेट स्कॉर आराम नहीं दे सकते लफन आदे इस्तिवारी यस सर इस मिशन के लिए आप सबसे जादा कॉलिफाइड है लेकिन मुझे पदा चला है कि आपकी वाइफ एक्सपेक्टिंग है सो इस मिशन पर जाना या ना चाना इस अन्यू ड़ेसाइड बेसिक जाना है सर गुट लेकिन पीछे अटने का मोकानी मिलेगा आनो सर भरोसा करिए अपने प्लेटिवन और आपका सर कभी में जुकने नहीं दूँगा अरे वाँ कितना अच्छा गाया आपकी बहुने बहुत गुमी है मा मुझे पता था अब जरूर आएंगी अपनी बेटी को गाते हुए देखने का मौका कैसे छोड़ सकती थी मैं भला वैसे मुझे अच्छे से पता था कि तेरे जैसे गुरू के होते हुए बांसी ये कॉम्पिटिशन जरूर जीतेगी अजी हार ना तो मेरी बेटी ने सीखा ही नहीं है इसे तो बस जीतना आता है फिर चाहे वो बाजी हो या फिर किसी का दिल काया तो तुने बहुत अच्छा है मांसी हाँ वो तो बीच पे ना मैं कुछ लाइन्स भूल गए थी अच्छा हुआ संध्या थी वरना आज मझे तालियों के जगा गालिया मिलती और देखो कितनी प्यारी कितनी फोली है मेरी बच्ची अपनी जीत को क्रेडिट भी लोगों को दे देती है इससे कहते हैं संस्कार और होती है कुछ कुछ लड़कियां किसी किसी की बेटियां उल्टा ही जवाब देती है अरे जबान चलाने से फुरसत नहीं है वैसे बिटा तूने तो सुना होगा ना सास बहु का भी कॉम्पिटिशन हो रहा है और मैंने उसमें तेरा और अपना दोनों का नाम लिखवा लिया है लोगों को भी तो पता चले कि हम कश्यप्स किसी से कम नहीं तो फिर चाहे बाद जुबान चलाने की हो या फिर गाना गाने की है सच मा आदू, मैंना आपसे बहली ही कह दिया है जब तक आप लौट के नहीं आओगे मैं इस बेबी को दुनिया में नहीं लाने वाली प्लीज घ्री, यह मेरा बच्चा है और यह सिर्फ मेरा कहना मानेगा बच्चा जब आप रेडी हो जाओं तो आप लिफ राइट करके बाहर आ जाना हो आपके पापा आपसे बाहर ही मिलेंगे आदेज बिटा, तुम यहां का चंता बिलकुर मत करो अपना मिसंद पूरा करो और सही सलामत घर लटाओ और हाँ, इस बारना जल्दी आना पक्का मा, इस बार में जल्दी आओंगा और आप बेरिटेट हो जाओगी कि वह अपस कब जाएगा चले डॉक्तर जोथी, आपको अंदर जाने से बहले क्लिर नुक्रिर लेना ओगा क्लिरेंस? जी क्या मतलब? किसी इमर्जनसी सिचुएशन में पेशन्ट को पहले क्लिरेंस देना ओगा फिर ट्रीटमेंट स्टार्ट होगा उतने में पेशन्ट को कुछ हो गया तो हो सकती है मेजर किसी के लिए भी पर ऐसे सिचुएशन में पेशिंट पहले क्लियरंस लेगा और यह सेम रूल्स डॉक्टर के लिए भी है मेजर यह हॉस्पिटल है कोई पार्लेमेंट नहीं मेजर कोई तकलीफ ना हो यह प्रोड़कॉल सेफटी के लिए किसी को तंग करने के लिए और कुछ अब हाँ आपने गरिमा के हस्बेंट को इतने रिस्की मिशन पर क्यों भीजा आप जानते हैं गरिमा किस कंडिशन में एक मिनट एक मिनट मैंने किसी को फोस नहीं किया है लेफ्रेंट नादेश को तो अपनी मरसी से गा है इस मिशन के लिए और तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मुझे मेरे हर काम का एक्सपलेशन तुम्हें देना चाहिए क्या मैं तुमसे कहता हूं कि नहीं इस कैपल के जगे बेव लेडियूज करो नहीं ना आई सु वाड वन कोट गुलू आई रिपीट आई सु वाड वन कोट गुलू सर्मल नंक आया देखा थो ऑक्सीयो माज सकता हूआ था कि डॉक्टर शंकर का यह सरो में कि अमर्ज़दी शर्डर्य में भीजी में इनो नो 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 यह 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 मर नहीं सुद के मेरे सावालों के जवाब देंग मर नहीं सकते तोट टोट ओचिते, टोट जोती, शुनी, जदी से इसे इंजेक्शन दीजिए आप मुझे मेरा काम मत दिखाईए, मुझे पता है मुझे क्या करना है वारूद, वारूद ध्यां क्यों आयो तो वार काड आने के पीछे तुमारा मकसाद क्या है? वारूपर कुछ रहा दूंसे कुछ, मेजो, पीछे हाटिये कि आपके सवालों के जवाब तब दे बाएगा, जब ये जिन्दा रहेगा आतो जिन्दा रखो इसे, मैं कुशिश कर रही हूँ ना, तो मैं शांत रहेंगे मेजो, अब इसकी कंडिशन थोड़ी स्टेबल है, हो सकता है कल तक आपके सवालों के जवाब देने के कंडिशन में आजाए, मगर इस वक्त ये किसी भी स्ट्रेस लेने के कंडिशन में नहीं है, तो इसे कोई इंजेक्शन दो, इसे कंडिशन में लाओ डॉक्टर, मुझे मैं नहीं पता ही, किसी ने जानमूच के किया या क्या, लेकिन अगर ये मर जाता न, तो अपने साथ कई राज ले जाता और मैं वह नहीं होने दे सकता, मैं समझती हूं मेजो, बस इस रीकावा करने दीजे, फिर आप जितना ग्रिल करना चाहते हैं, आप कर लीजेगा, या उनको बोलिएगा बोड उपर करें, उपर करना है, जब को पता लगे कि बहुत बड़ा इवेंट हो रहा है, ठीक है, ओके, हाँ, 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 मुस्कार, हाँ, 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 आप गोड, चरवाए, से ओ, अ, आप फिर से भाई फीलिंग, हाँ, अजीब है पर हर साल जब में इस द्वारागाट की विनर इस मशाल को जलाती है, ना, रॉंक्ते खड़े हो जाते है, ये मशाल इतना कुछ रीपेजेंट करती है, ना, वो गल्फ जो इस देश का हर नागरिक फील करता है, इस देश की सेवा करने का सम्मान, इस देश में जन्व लेने का सौब भागे, चब ये मशाल की लौटती है, ना, तो एक मिश्वास दिलाती है, ये चाहिए जो हो जाए, तुश्मन कितना भी ताकतवर क्यों ना हो, हमारे देश के सेनेख में कुछ नहीं होने देंगे, और इस मशाल की रोशनी की तरह, वो हमारी जिंदगी में कभी अंधिरा नहीं होने देंगे, समझ गई तेरे इमोशन्स, अब चल, तुझे फूल लगाने हैं और मुझे कमेंटरी स्टार्ट करनी है, हाँ तो चल ना, इसार टाइम बेस क्यों कर रहे हैं, मैं टाइम बेस कर रहे हूं, प्यारी बास हो, जैसा कि आप सभी जानते हैं, आज का दिन द्वाराघाट के लिए कितना बड़ा देने हैं, इसलिए दिल खोल के आज के दिन का मजा लीजिए, मेरे यानि करूना के साथ, तो शुरू करते हैं थोड़ी मस्ती और मश्किरी के साथ, आपके लेफ्ट में है अपने थन्ना, अपनी बेटी बोल्डी के साथ, जिन्होंने इतना बोल्ड पहन हैं कि मुझे समझ भाई आ रहा कि वो सोना पहन के रही है या सोना उन्हें और आपके ड्राइट में है कामना और सूप्रियाजिए, अपनी बेटी चिक्की और पारो के साथ, पारो के जल्वों के तो क्या कहने, मिस द्वारागाट की ट्रॉफी तो क्या, इस बार सीधा मिस इंडिया का ताज पहनेगी वो, आप सभी जानते हैं, ये इवेंट इस द्वारागाट चुनने का तो है, साथ ही साथ मिस को मिसिस बनाने के लिए भी इतना फेमर्स है, तू अस्ती, मतला फणी तो था, फणी तो ये है, कि इस द्वारगार जैसे इंपोर्टन इवेंट को, तो मैच मेकिंग वेन्यू बना रखा है कि रनाटी है, जो खुद मानसी के लिए लड़का ढून रहे है तीन साल से, हाँ, तो क्य एसा कोई विश्मत कर, मेरा एसा कोई विश्नी है, प्लीज, मैं तो बहुत खुश हूं, कि मा मुझे लेकर असा कुछ नहीं सोचती है, अरे सोच, डॉक्टर जूती, मिस द्वारा घाट, सब तेरे लिए तालिया हो जा रहे है, और किरेन आंटी के कालों से धुनवार निक ाइ良 ना कि स सब्सक्षी हissä, त Say it ha रहे है, झालिया ऑन उच्टर जूती, मैं रहे है, विश्मत क्राइज सा कि विश्रा ए भीश्टा, स सब्सक्राइए रहे है, प्लेकर आंटी कोई तो झालिया है झाल झाल